जब दो रसायन एक दूसरे के साथ अभिक्रिया करते हैं, वे एक नए पदार्थ का निर्माण करते हैं। रासायनिक परिवर्तन के दौरान पदार्थों का संगठन भी बदलता है। वैज्ञानिकों ने इन अभिक्रियाओं का अध्ययन किया और रासायनिक संयोग के कुछ नियम बनाए। एक, द्रव्य की अविनाशिता का नियम। किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में अभिकारकों का कुल वजन और रासायनिक प्रक्रिया से निर्मित उत्पाद का वजन समान होता है। उदाहरण, कॉपर सल्फेट और सोडियम हाइड्रोक्साइड इन अभिकारकों को दिखाया गया है। अभिकारकों की घनता 60 ग्राम है और अभिक्रिया के बाद कॉपर हाइड्रोक्साइड और सोडियम सल्फेट की निर्मित हुई। इन दो उत्पादों की कुल घनता भी 60 ग्राम है। इसका अर्थ है, रासायनिक अभिक्रिया में घनता में ना ही किसी प्रकार की हानि हुई है और ना ही किसी भी प्रकार का लाभ हुआ है। दो, स्थिर अनुपात का नियम। इस नियम को समझने से पहले हमें पहले सीखी हुई कुछ बातों को दोहराना होगा। क्या आपको याद है कि यौगिक किस प्रकार बनते हैं? जब दो या दो से अधिक तत्वों का संयोग होता है या वे एक दूसरे के साथ रासायनिक अभिक्रिया करते हैं, तब नए पदार्थ की निर्मित होती है। अधिकतर इस नए निर्मित पदार्थ में मूल तत्वों से अलग विशेषताएं होती है। नए यौगिकों की निर्मित के समय हमारे लिए कुछ नियमों के बारे में जानना जरूरी है। मान लीजिए हमें कार्बन और ऑक्सीजन के मेल से कार्बन डाइऑक्साइड की निर्मित करनी है, इसलिए हमें 12 ग्राम कार्बन और 32 ग्राम ऑक्सीजन की आवश्यकता होगी। हम इन दोनों तत्वों को अपने मनचाहे अनुपात में नहीं मिला सकते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड बनाते समय कार्बन से ऑक्सीजन के वजन का अनुपात हमेशा तीन अनुपात आठ होना आवश्यक होता है। यह नियम यह कहता है कि किसी की यौगिक के निर्माण में अभिक्रिया में सहभागी विभिन्न घटक तत्वों का भारात्मक अनुपात सदैव स्थिर होता है। यह नियम फ्रेंच वैज्ञानिक जे एल प्रुस्ट ने प्रतिपादित किया था। एक और महत्वपूर्ण बात जो हमें समझना जरूरी है वो है कि भले ही इस यौगिक का स्रोत अलग क्यों न हो, घटक तत्वों का अनुपात समान ही रहेगा। उदाहरण के लिए हमें पानी अलग-अलग स्रोतों से अर्थात विविध अभिक्रियाओं के उत्पाद के रूप में प्राप्त होता है। फिर भी हाइड्रोजन से ऑक्सीजन के वजन का अनुपात जो पानी के निर्माण के लिए आवश्यक है वो हमेशा एक अनुपात आठ ही रहेगा।